इना सोचे समझे क्यों ही चीज अगर अपसेशन बन जाए तो इसके बहुत बुरे कंसिक्वेंसेस हमें भूगतने पड़ सकते हैं हेलो फ्रेंड्स आज के अमारे मूवी स्विम फैन चो 2002 की एक साइकोलोजिकल थ्रिलर मूवी है इसी थीम पर बेस्ट है टाउन में नहीं आई हुई लड़की एक लड़के से अपसेस्ट है अब यह अपसेशन किस हद तक जाएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना जातो अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बिना किसी देरी के इस एकस्प्लेशन को स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्यारेक्टर है इसका नामें बेन कि अपनी गल्फ्रेंड एमी के साथ मेक आउट कर रहा था इसके बाद उससे स्विम करता हुआ हम देख सकते है वो अपनी मदर के साथ अकेल आई रहता है नेकसीन में हम देखते है अपने स्कूल में स्विमिंग की टीचर के पास हो है उसके टीचर ने उसे पताया तुम्हारा गेम एसेस करने के लिए कुछ लोग आ रहे है एक्चुल में बेन को स्टैन्फर्ड में एडमिशन चाहिए अगर उसने सही से स्विम करकर बहुत अच्छा परफॉर्मस दिया तो उसका एडमिशन हो जाएगा ये लोग लेट आने वाले थे पर अब जल्दी आने वाले है उसके कोचों से समझाते है तुम्हारे पास एक वीक है इस वीक में तुम्हें सिर्फ स्विम करना है हमेशा स्विमिंग के बारे में ही सोचो जिससे तुम जीत सकते हो बेन के लिए एक बहुत बड़ा चांस था इसके बाद बेन अपने फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट करता हो हम देख सकते है बेन का एक फ्रेंड है जिसका नाम है जॉश जॉश और बेन इन दोनों में कॉम्पिटिशन है स्कूल के हॉलवे में एक लड़के से टग रहा है जिसका नाम है क्रिस्टोफर इन सब को क्रिस्टोफर बहुत ही अजीब लगता है जॉश उसका मजाग ले रहा था पर बेन उसे रोक लेता है बेन अब स्टैंटफर्ड में जाएगा और उसके गल्फरेंड कहीं और उनिरसिटी में जाने वाली है इन दोनों में 3000 माइल्स का डिस्टन्स है एमी को इन दोनों की रिलेशन्शिप को लेकर ज़रा बुरा लग रहा था वो बेन से गहती है तुमारी यूनिरसिटी के पास ही में अपलाए कर सकती हो यानि के दोनों एक ही सिटी में रहेंगे बेन को भी ये बात अच्छी लगी उसने आज एमी के लेक ब्यूटिफुल सा गिफ लाय था ये देखकर उसे बहुत अच्छा लगता है इसके बाद हम आमारी और एक में कैरिक्टर इसके नामे मैडिसन इस स्कूल के लॉकर के बास देख सकते है ये अपना लॉकर खोल नहीं पा रही थे ये बेन ने देखा उसके हल्प करने के लिए बहुँच गया बेन ने नोटिस किया था Madison स्कूल में नहीं है Madison को embarrassed लगा यह स्कूल में नहीं लगती है Ben Madison से उसके hair clip मांगता है इसी से उसने उसका locker खोल दिया Ben के पास एक jacket है जिस पर उसके initials नहीं थे Madison इसके बारे में उससे पूछती है तो Ben कहता है कि वो एक swimming team में है Madison ने पूछा या तुम अच्छे swim कर दो Ben कहता है कि मैं ठीक ठाक हूँ यह सीन यहीं कतम होता है ने इसन में हम देखते है कि Ben एक hospital में part time job करता है वहाँ के सारे patients के साथ उसके बहुत अच्छी बनती है वहाँ के एक old patient उसे मजाग में कहते है मैंने लिए girlfriend ला दो Ben कहता है आपके age group में girlfriend लाना है बहुत मुश्किल है इसके बाद नेक सेन में स्विंग पूल के पास Ben और Josh बात कर रहे थे Josh कहता है हमारे school में एक नहीं लड़क्याई है यह Madison के बारे में बात कर रहा था उसे वह बहुत अच्छी लगी उसने कहा क्रिस्टोफर की कजन है क्रिस्टोफर वही लड़का है जिससे Josh बुली करता है उसे वज़े से उसे लगता है Madison के साथ उसका कोई भी चांस नहीं है घर जाते वग गाड़ी चलाते हुए Ben ज़रा distracted था अचानक से उसके सामने Madison आ गए वो जल्दी से ब्रेक मार कर उसे बचा लेता है Madison के बुक सोगेरा सारे नीचे गीर गए थे यह सब उठाने में हल्प करता है Ben को बहुत बुरा लग रहा था वो Madison को कहता है चलो मैं तुमें घर छोड़ देता हूँ जाते वग Madison Ben से कहती है तुम बहुत ही काम के आदमी हो Ben जब घर पर आया तो नोटिस करता है Madison अपनी नोटबुक उसके गाड़ी में भूल चुकी थी Ben ने अपने आपको रेजिस्ट किया पर फिर भी ये बुक को देखी लेता है इसमें Madison की music notes थे Madison चेलो बजाती है तो इसमें उसके धुन थे Ben ने नोटिस किया यहाँ पर BC ये initial बने हुए है Ben का पुरा नाम Ben Cronin है तो ये उसके initials थे अगली दिन Ben ने Madison को call किया तो Madison कहती है नोटबुल लेकर मेरे घर आजाओ Madison के घर आने पर Christopher ने दरवाजा खोला Ben उसे कहता है वो हमेशा Christopher से बहुत ही इरिटेड होती है उसने Ben से इसके लिए sorry कहा वो कहती है कि आज मैंने lunch नहीं किया शायद इसी वज़े से मैं गुस्सा हूँ Ben और Madison ये दोनों फेरे कैफे में आये Madison बेन से बुशती है या तुम हमेशा पीन से लौकर खोलते हो Ben कहता है कि ऐसा नहीं है कुछ सालों पहले वो ट्रवल में आ गया था वो ड्रक्स करता था बहुत सारी illegal चीज़े उसने की ड्रक्स के लिए उसे पैसे भी चुराने पड़े थे बाद में इस सब पुलिस को पता चला वो असी जेल में डाल दिया गया Ben कहता है ये सब मेरे life में होना ये अच्छे के लिए हुआ उसके जेल में swimming pool था जहांकि cleaning का काम Ben के पास था फिर क्या था वो swimming करने लग गया और इसी वज़े से आज वो एक top player है Ben जब swimming करता था तो सारी problems उसकी meet जाती थी Madison कहती कि मैं समझ सकती हूँ जब में चेलो पजाती हूँ तो मुझे ऐसा ही लगता है वो world की सब चीजों से escape जाती है Ben पूछता है कि तुम अब यहाँ हो क्या इससे भी escape जाती हो Madison ने कहा कि अभी नहीं अब मैं तुम्हारे साथ हूँ तो उसे कही भी नहीं जाना वो उसे flirt कर रहे थी तो Ben कहता है मेरी girlfriend है Madison के साथ कोई भी relationship नहीं रख सकता Madison कहती है तुम मुझे बहुत पसंद आये थे पर क्या करे तुम single नहीं हो वेसे भी मेरा New York में एक boyfriend है हम एक दूसरे से दूर है तो हमें dating करना allowed है Ben कहता है मेरा friend Josh तुम्हें बहुत interested है Madison ने कहा पर मैं उसमें interested नहीं Ben कहता है कि चलो तुम्हें घर छोड़ देता हूँ Madison कहती है कि मैं घर जाने के लिए ready नहीं हूँ Ben को swimming करनी थी तो यहीं देखने के लिए Madison उसके साथ आई उसे swim करता हूँ देखकर वो भी swimming pool में आ जाती है वो कहती है मुझे swimming करना नहीं आता प्लीज मुझे सिखाओ Madison उसके साथ nude थी तो उसे देखकर Ben excited हो गया था Madison उसे किस कर लेती है यह दोनों फिर यहीं intimate होने लग जाते है Madison बेन से कहती है कहो कि तुम उससे प्यार करते हो Ben को यह बहुत अजीब लगा तो कहती है सिर्फ तुमें कहना है इसका कोई भी meaning नहीं है Ben भी यह कह देता है Ben ने Madison को घर पर छोड़ दिया Madison कहती है इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए वो एक जोक नहीं बनना चाहती है उसने पूछा क्या हम अभी भी friends रह सकते है Ben हा कहता है सुबह Ben को उसकी girlfriend का call आया उससे पुछती है कल तुम उससे मिलने आने आने वाले थे आये क्यों नहीं Ben कहता है कि कल मुझे homework था तो उसके friend के साथ ही था जिस friend का उसने नाम बताया उससे की mother injured थी तो इसके बारे में Amy उससे पुछती है Ben को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था पर फिर भी Amy को जादा को शक नहीं गया Amy ने Ben को उसका locker चेक करने के लिए कहा उसके locker के उपर एक छोटा सा fool था Amy का लेटर उसे इसमें मिला जिसमें लिखा है तुम मेरे life में हो तो मुझे बहुती proud महसुस होता है लेटर और fool लेकर Ben Amy के पास गया पर एफूल उसे Amy ने नहीं दिये थे Ben इससे surprise था आज swimming करते हुए भी Ben का focus इधर उदर था कल जो हुआ इस के लोशे guilty लगता है तो इसी बारे में वो सोच रहा था रात में इन सब friends की party है इस party में Josh Ben से कहता है आज में तुमारे आगे था Josh की friends ने कहा कि आज Ben का concentration नहीं था वरना होमेशा तुमें हरा देता है Ben यहाँ से निकल कर जब Amy से मिला तो Amy कहती कि मेरे friend से मिलो Madison ये दोनों एक दूसरे से introduce होते है जैसे वो first time मिले हो Ben को ज़रा uncomfortable लगा तो वाश्रूम चला जाता है Ben की गाड़ी रस्ते में पाक की हुई थी तो Amy जाकर इस गाड़ी को सही से पाक करने वाली थी Ben की बीचे बीचे Madison आई Madison कहती है तुमारी girlfriend बहुत अच्छी है Ben ने कहा तुमसे बात करना मेरे लिए ज़रा uncomfortable है Madison कहती है कही और जाकर बात करते Ben उसे समझाने की कोशिश करता है तो असकर कहती है कि मैं समझ गई जादा मुझे समझाने की ज़रुवत नहीं उसने कहा मेरे innerwear तुमारे गाड़ी में है प्लीज मुझे उलाग करतो Ben रियलाइस करता है गाड़ी देखने के लिए Amy गई हुई है चल्दी से वहाँ से बागा और Amy गाड़ी खोल सके इसे पहले उसने उससे चावी ले लिए Ben जब email देख रहा था तो Madison के उसे mail आये थे वो reply नहीं करता तो Madison उससे continuously email करती है Ben कहता है इसमें study कर रहा हूँ बाद में हम बात करेंगे स्कूल में भी Ben Madison को ignore कर रहा था इस तरीके से तुम पफरम नहीं कर सकते तुम में और तुमारी girlfriend में जो भी चल रहा है इसे सही से sort out करो Ben जब घर पर पहुँचा Ben की मदर के लिए फूल लेकर Madison वहाँ आई हुई थी Ben ने देखकर बहुत ही गुसा था उसके बास आता है और कहता है तुमें कुछ गलत लग रहा है मुझे तुमारे साथ कोई भी relationship नहीं रखने Madison कहती है तुमने कहा था क्या हम friends रह सकते हैं इसलिए मैं तुमारे घर पर आई थे शायद मैं तुमें गलत समझी थे वो उस पर गुसा हो गई नेक्स डे बेन जब लाबरेरी में study कर रहा था तो उसे Madison के बहुत सारी emails आए इसमें Madison ने उसके nudes भीजे थे यही बेन से बात करने के लिए उसकी girlfriend Amy आ जाती है जल्दी से Ben इसे burn कर देता है Amy आज उससे मिलना चाती थे Ben ने उसे मना कर दिया वो guilty mazos करता है इसलिए उसे ignore कर रहा था Amy disappointed होकर वहाँ से चली के swimming करते वक्त Ben ने देखा Madison और Josh अभी एक साथ है Ben एमी को ignore कर रहा था तो उसे मिलनी के लिए आई कहती है यह तुम्हारे साथ रहने वाली हूँ अगर इसे तुम्हें टेंशन आता है तो ये भी fine है कोई भी problem नहीं Ben कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं वो उसके साथ ही रहना चाता है आजकल सिर्फ जरा tension में था Nixon में locker room में Madison Ben से मिलने के लिए आई वो उसे कहती है मैंने ऐसा क्या गलत किया प्लीज मुझे बता दो Josh मेरे लिए कोई भी मायने नहीं रखता वो सिर्फ उसे जाती है Ben कहता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता Madison कहती है अपनी girlfriend के साथ break up कर लो Ben कहता है मैं तुम्हें छोड़ना चाता हूँ या तुम्हें समझ में नहीं आता Madison कहती है पर तुमने मुझे I love you कहा था Ben और भी गुस्सा हो गया गयता है तुमने मुझे कहा था I love you कहने के लिए इसका कोई भी मिनिंग नहीं था Madison को यहाँ अपना control lose करते हो हम देख सकते है Ben जब अपने काम पर था तो सब को Madison दे रहा था एक patient को इसका reaction आ गया hospital staff को पता चला Ben ने सब को गलत गुलिया दिये Ben ने realize किया अपना card छोड़ कर वो थोड़ी देर के लिए कही चला गया था उसे लगता है Madison ने उसका card change कर दिया इस पर Ben बहुत गुस्सा हो कया था उसके पास आकर उसका गला दबा कर उसे धंगी देता है कहता है मेरे आस पास भी मत दिखना हॉल में अगर मैं दिखू तो अलग रास्ते से चली जाना तुमने आज जो किया इससे लोग मर सकते थे Ben फिर एमी से मिलने के लिए गया जो भी हुआ यह सब उसे बता देने वाला था एमी को आज लेट रात तक काम करना पड़ेगा तो कहती है कलम स्कूल में बात करते है अरली दिन जब Ben स्कूल में पहुचा तो सबको पता चल चुगा था कि मैडिसन और उसमें अफेर है वो एमी के पास आया तो एमी उसे स्लैब कर देती है उसे सौरी कहता है एमी ने पूछा तुमने यह किया क्यों Ben के पास कोई भी आंसर नहीं था Ben के आप स्विमिंग की कॉम्पेटिशन होने वाली थे इसलिए उनकी यूरीन मेगरा चेक की गई कॉम्पेटिशन का दीन आया Ben को सपोर्ट करने के लिए आज यहाँ कोई भी नहीं था सिर्फ मैडिसन थी अचानक से Ben के कोश को कुछ पता चला Ben से आगर कहते है तुम डिस्कॉलिफाइड हो तुमारी यूरीन से हमें पता चला तुम स्टूराइड्स लेते थे जो यहाँ पर अलावड नहीं Ben कहता है कि मैंने इसा कुछ भी नहीं किया वो बहुत ही डिस्टरब हो चुका था उसने मैडिसन और जॉश को एक साथ देखा था तो उसे लगा इन दोनों ने मिलकर उसे फसाया है वो जॉश को कंफरेंट करता है पर जॉश उसे उठा कर पानी में डाल देता है Ben जब घर पर आया तो उसकी मदर उसे बहुत ही डिसपॉइंटर थी लास्ट टाइम भी और ड्रक्स की वज़े से जेल में गया था तो मदर को लगा इस बार भी शायद वही हो रहा है जेम्स कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया एक बार अल्डेडी ये सब हो चुका है तो मदर उस पर बिलीव नहीं करती रात में Ben फिर से एमी के पास आया वो एमी से कहता है ये सब मैडिसन ने किया है एमी कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ इसके बाद निक सीन में मैडिसन और जॉष ये दोनों मेक आउट कर रहे थे मैडिसन यहाँ Ben का नाम लेती है जिसे जॉष बहुत ही चिड़ गया जॉष कहता है कि जो Ben ने कहा ये सब कुछ सच था वो कभी भी स्टूराइज ने लेगा तुमने उसे फसाया है ये सब जाकर वो जॉष को बताने वाला था Ben को स्विमिंग टीम से निकाल दिया गया है लास्ट टाइम वो पूल में स्विम करता है जहाँ पर डारिकली उसे जॉष की बॉड़ी ही मिलती है मैडिसन ने उसे मार डाला था Ben ने सब रिपोर्ट किया और पुलीस का सारा शब ये Ben पर ही था Ben को मैडिसन के खिलाफ कुछ ना कुछ तो सब हो चाहिए था ये ही डूड़ने के लिए उसके रूम में वाया मैडिसन का उसे एक बॉक्स मिला इसमें Ben जिस भी केम में जीता है उस सब के निउस पेपर कटिंग्स है उसके पास Ben और Amy की फोटो भी थी पर Amy की फोटो के उपर मैडिसन ने अपनी फोटो लगा दी थी इस बॉक्स में Ben को मैडिसन के एक्स बॉइफरेंड का फोटो भी मिला Ben को मैडिसन के रूम में Christopher देख लेता है वो Ben से कहता है कि जल्दी से तुम यहाँ से चले जाओ अगर मैडिसन को पता चला तो तुम्हें वो मार देगी बहर आने पर Christopher Ben से कहता है मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है Christopher फिर मैडिसन के एक्स बॉइफरेंड के पास Ben को लेकर आया उसका एक्स बॉइफरेंड कोमा में था शायद यह उसका हाल भी मैडिसन नहीं किया हो Ben को पता चला कि वो भी एथलीट है शायद इसी वज़े से मैडिसन को Ben पसन आया था Ben की गाड़ी मैडिसन के घर के बहार थे उसने गाड़ी ली और Amy से ठकरा दी Amy को होस्पिटल में अडमिट किया गया Ben की मदर डॉक्टर ही है तो Ben को कॉल कर देती है वो कहती है पुलिस को लगता है तुमने Amy को मारने की कोशशिश की तुम होस्पिटल में वापस मताना Ben कहता है कि Amy अब तक safe नहीं है मैडिसन फेस्ट उसे मारने की कोशिश करेगी पर बेन इस हॉस्पिटल में आ नहीं सकता अब हम हॉस्पिटल में मैडिसन को देखते हैं वो डॉक्टर के कपड़े पहन कर एमी की रूम तक जा रही थी मैडिसन एमी को मारी देती तब ही माइक पर अनॉंस्मेंट हुए इस प सल्दी से पकड़कर उसे चाकू लगाया मैडिसन कहती है तुम्हें गट्स नहीं है बेन कहता है तुम्हारी वज़े से सबको लगता है मैंने जौश को मारा मैडिसन कहती कि मैंने ये सब सिर्फ तुम्हारी लिए किया तुम मुझे कभी भी मार नहीं सकते मैडिसन को बेन स्टूपेड लगता था पर बेन ने ये सब बाद रिकॉर्ड कर ली इस टेप में मैडिसन का पुरा कन्फिशन है इसके बाद वो पुलीस को बलाते है वो सब को सॉर्ट आउट हो जाता है मैडिसन को जब पुलीस लेकर जा रहे थे तो मैडिसन ने उनकी गन ली और उन्हें मार डाला बेन को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था वो एमी के पास आया उससे कहता है कि तुम्ही मेरी सब कुछ हो मैं लाइफ में कुछ भी करो पर फिर भी हमेशा तुम्हें ही चाता रहूंगा उसे गलती होगे प्लीज मुझे माफ कर दो वो रो रहा था तो एमी ने उसे माफ कर दिया बेन फिर घर आता है घर आने के बाद उसे नीचे से कुछ आवाज आई उसने देखा तो उसकी मदर बेहोश पड़ी थे मैडिसन ने पीछे से उस पर वार किया और उसे भी बेहोश कर दिया बेन को जब होश आया तो अपनी मदर के लिए हैल मंगवाता है वो एमी को देखने के लिए गया तो गायब थी उसे मैडिसन का कॉल आया मैडिसन उसे स्विमिंग पूल बुलाती है बेन वहाँ पहुचा तो मैडिसन ने एमी को एक विल्चेर से बान दिया था वो गहती है मेरी तरह तुमसे कोई भी प्यार नहीं करेगा कहेकर उसने एमी को पानी में पुश कर दिया बेन जम मारता है पर एमी के हाथ पर हतकड़िया बंदी हुई थी उसे अपने पैंड्स में मैडिसन की हैर क्लिप मिली इसी से उसने एमी को छुड़ा लिया वो पानी से उपर आने की कोशिश कर रहा था पर मैडिसन उसे आने नहीं देती इस कोशिश में वो भी पानी में गिर गई उसने बेन के लेक्स पकड़ कर रखे थे वो उसके साथ मर जाना चाहती थी मैडिसन उसे डूबाने की बहुत कोशिश करती है पर बेन उपर आ गया उसने एमी को बचा लिया जैसे कि मैं पता है मैडिसन को स्विम करना नहीं आता तो पानी में डूप करी उसकी डेथ हो गए अब इसके बाद देखते हैं कुछ ताइम गुजर चुका है बेन अब स्विमिंग टीम में नहीं रहा पर वो एमी के साथ है तो खुश है इसी मुमेंट पर इस मुवी का एंड हो जाता है बेन की कलती उसे बहुत भारी पड़ी अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेन इडिवेशन आइकोन दोने मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तो प्लीज थैंक्यो आप अपने आपका खैल रखिया